2022 तक एक नए भारत का निर्मान करने के लिए माननिय प्रधान मंत्री जी के विजिन के तहट विश्वस्तरिय ट्रांस्पोर्ट इंफ्रांस्ट्रक्चर के विकास को प्राथमेक्ता दी गई है। इस एक्सप्रसवे का पहला सेक्षिन दिल्ली मेरट एक्सप्रसवे से अक्षरधाम मंदिर के पास से शुरू होगा और बागपत के पास EPE जंक्षन पर समाप्थ होगा। इस एक्सप्रसवे से उत्तर पूर्वी दिल्ली के ट्राफिक को जाम से चुटकारा मिलेगा। यह यूपी सरकार को ट्रॉनिका सिटी और मंदोला विहार डिवेलपमेंट की लाइफ लाइफ लाइन साबित होगा। दूसरे सेक्षन में EPE क्रोसिंग के बाद यह 6 लीन एक्सप्रसवे 118 किलोमेटर लंबा ग्रीन फील्ड मार्ग होगा। जो सहारनपुर बाइपास से जुड़ जाएगा, हाइवे पर प्रवेश और निकास के लिए कुल 7 इंटरचींच और 60 अंडरपास होंगे। एक्सप्रसवे एक अत्याधुनिक प्रणाली के साथ उपयोग करताओं के लिए अपने प्रकार का एक अनूठा अनुभव देने का वादा करता है। जैसे की क्लोज डोल प्रणाली, CCTV कैमरों से पूरे हाइवे की निगरानी, प्रती 25 से 30 किलोमेटर के अंतराल पर हाइवे के किनारे अत्याधुनिक जन सुविधाय बनाई जाएंगी। तीसरे सेक्षिन के अंतरगर सहारनपुर बाइपास से गनेशपुर के 40 किलोमेटर एक्सेस कंट्रोल सुरक्षा अथवा 100 किलोमेटर प्रती घंटा गती को सुनिश्चित करते हुए अपग्रेडेशन कार जैसे की अतिरिक्ट अंडरपास वा अतिरिक्ट सर्विस रोड सड़क की कम चोड़ाई, तीवर मोड और सही पुल्सन रचनाओं की कमी के कारण पीक आवर्स तथा शनीवार और रवीवार के दौरान यात्रियों को जो ज्यादा तर परियटक होते हैं कई घंटों तक ट्राफिक जाम का सामना करना पड़ता है। के बे रोक टोक आवा जाही को सुनिश्चित करेगा। मौजूदा हाइवे वर्तमान में डाट की देवी टनल से होकर गुजरता है। इस टनल के साइड में एक और टनल बनाई जाएगी ताकि यातायात आवा गमन विभाजत रहे। इस एक्सप्रेस वे का तकरीबन 4 किलोम का हिस्सा उत्तरा खंड में है, जिसका ज्यादा तर भाग सामान्य भूमी तल से उंचा रहेगा, ताकि अंडर पास के द्वारा वन्य जीवों का आवा गमन बना रहे। छे लेन 12 किलोमेटर लंबा वाइल लाइफ कोरिडोर भारत वर्ष में ही नहीं, बलकि एशिया का सबसे लंबा वाइल लाइफ कोरिडोर है, जो अपने आप में एक मिसाल है। किलोमेटर से लगभग 25 किलोमेटर कम हो जाएगी, और यात्रा का समय जो वर्तमान में उसतन 6 घंटे 30 मिनट का है, उसके मुकाबले लगभग 2 घंटे 30 मिनट का समय लगेगा।